वहीं महाराष्ट्र में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के दस हजार छह सौ सत्तानवे नए मामले सामने आए हैं। इतने ही वक्त में कोरोना से संक्रमितों की जान चली गई। बता दें करीब 360 मरीजों की मौत हो गई है। हालाँकि राहत की खबर यह है कि शनिवार को जारी स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे के दौरान राज्य में 14,910 कोरोना मरीज ठीक होकर अस्पताल से डिस्चार्ज किए गए। संक्रमण के नए मामलों के साथ अब महाराष्ट्र में कुल संक्रमितों की संख्या अट्ठावन लाख अट्ठानवे हजार पाँच सौ पचास हो गई है, जबकि मृतकों का आंकड़ा अब एक लाख छह हजार सात सौ सत्ताईस हो गया है। वहीं आपको बता दें कि बीते रोज सरकार ने मृतकों के आंकड़ों में संशोधन किया था और एक दिन में राज्य में 2213 मृतक बढ़ गए थे। रुक करते अगली खबर की ओर, जो दिल्ली में कोविड के नए मामलों में लगातार कमी होने और स्थिति बेहतर होने को ध्यान में रखते हुए अगले हफ्ते से सैलून और व्हीकल बाजारों को खोलने का प्रस्ताव रखा गया है, जिसको अनुमति मिल सकती है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने पिछले हफ्ते ही बाजार, मॉल और मेट्रो को खोलने की घोषणा कर दी थी और उन्होंने ये भी कहा था कि अगर राजधानी कोविड की स्थिति बेहतर होती है तो आने वाले दिनों में कई अन्य गतिविधियों को शुरू करने की अनुमति दी जाएगी। रिपोर्ट्स के अनुसार इस बात को संभावना है, इस बात की संभावना है कि दिल्ली सरकार अगले हफ्ते से सैलून और व्हीकल बाजारों को खोलने की अनुमति प्रदान करने जा रही है। साथ ही ऐसे आपको बता दें कि जिम, सिनेमा घरों और रेस्टोरेंट्स को भी खोलने पर विचार किया जा रहा है। बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहां उत्तर प्रदेश में मानसून के आगमन का इंतजार अब खत्म हो गया है। मौसम विभाग ने घोषणा कर दी है कि यूपी की सीमा में 13 जून यानी कि आज से मानसून प्रवेश कर जाएगा। प्रदेश के वो जिले जिनकी सीमा बिहार से लगती है वो बारिश से तरबतर हो जाएँगे। बता दें कि बलिया, गाजीपुर, चंदौली और सोनभद्र तक इसका पहला असर देखने को मिल सकता है। इसके बाद 2 से 3 दिनों में पूरे प्रदेश में बारिश होगी। लखनऊ स्थित मौसम विभाग के निदेशक ने बताया कि ताजा अध्ययन के मुताबिक मानसून की चाल सामान्य है और रविवार को पूर्वांचल के कई जिलों में इसकी वजह से बारिश हो सकती है। लखनऊ तक इसे पहुंचाने में 2 से 3 दिन का समय भी लग सकता है।